Chamatkar church tv में आपका स्वागत है और आज फिर हम लोग प्रोग्राम लेकर आए हैं Reality Of the Church, church की, चर्च की असलियत, चर्च की असलियत। सो, आपसे हम लोग किसी न किसी व्यक्ति को मिलाते रहते हैं। हालांकि लॉकडाउन था और हम लोग इतने दिन तक आ, आपसे नहीं मिल पाए इस प्रोग्राम में, और आज हमारे साथ हैं GURU DYAL। सो, आज हम लोग GURU DYAL से बात करेंगे कि आप जब मसीह में नहीं थे तो उससे पहले आप, आप कैसे थे, आपका क्या जीवन था, कैसा जीवन था? हाँ
हालेलुया, सबको जय मसीह की।
हाँ, मास्क नीचे कर लो थोड़ा सा, हाँ नीचे और करो, हाँ और करो, बस ठीक।
बिशप
हम्म,
हालेलुया, सबको जय मसीह जी की। बिशप जी को जय मसीह की। मेरा नाम GURU DYAL है और मैं गांव खाटलवाना से बिलोंग करता हूँ। तो मसीह के आने से पहले हमारा एक तो पीढ़ी दर पीढ़ी शराब था।
अच्छा, आपके मतलब शराब था, जैसे नहीं, शराब कितना को पुराना था? आपके पिता से था या उससे पहले था?
आ, ये हमारे मेरे दादाजी से था वो, दादाजी से।
दादाजी से। ओके, हम्म,
तो मेरे पिताजी उन्हें पांच भाई थे, वो जब पाकिस्तान में रहते थे तो एक मेरा चाचा था, उसको भी दौरे आते थे, मेंटल था, यानी कि मिर्गी के दौरे आते थे।
ओके,
और वो जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान का बंटवारा हो तो वो वहीं पे रह गया। तो फिर मेरे पिताजी ने ये हिंदुस्तान में आ गए और मेरे पिताजी को भी दौरे आते थे मिर्गी के। आ, सारा दिन चलना या दिन में दो बार या तीन बार या चार बार
मतलब आपके चाचा को भी दौरे आते थे, मिर्गी के दौरे आते थे, और वो ही दौरे आपके भाई को आते थे,
दौरे आते थे उसको, मिर्गी के दौरे। हाँ, मेरे भाई को भी आते थे और मेरे पिता को भी आते थे।
आपके पिता को आते थे, हाँ उनके भाई को आते थे, मतलब ठीक।
पहले पिता को आते थे, हाँ उनके भाई को आते थे, फिर मेरे पिता को और फिर मेरे भाई को आते थे।
अच्छा, मतलब आ, आपके पिता के भाई को भी आते थे और आपके भाई को भी आते थे।
हाँ हाँ, मेरे भाई को भी आते थे।
अच्छा, ठीक ठीक।
तो ये पीढ़ी दर, और एक मेरा चाचा और है,
नहीं, जो भाई जो था आपसे बड़ा था या छोटा था?
मेरे से बड़ा था, हाँ मेरे से बड़ा था।
आपसे बड़ा था। हम्म,
तो हमारा एक चाचा था, उसके भी ये ऐसे दौरे आते थे। और उसके और तीसरा चाचा था, उसके भी दौरे आते थे।
एक और तीसरा जो,
और उसके आगे संतान थी, एक लड़का और तीन लड़कियां थी।
हाँ हाँ,
दो लड़कियां सही थी और एक लड़के को दौरे आते थे, और एक लड़की थी वो भी मेंटल थी, उसको भी दौरे आते थे।
ओके,
उसने क्या कपड़े पहने हैं क्या नहीं पहने उसको कोई नहीं है, चाहे बड़ा चला गया चाहे छोटा चला गया, उसके सिर पे हाथ रख देती थी और जाके ऐसे जफ्फी डाल देती थी।
हम्म, तो मतलब आपके आपके पिताजी को दौरे आते थे, उसके भाई को दौरे आते थे, यानी कि आपके चाचा को दौरे आते थे, एक और जो चाचा था उनको दौरे आते थे, तीनों भाइयों को मतलब दौरे आते थे।
चाचा के आते एक उसको आते थे, दो दौरे
और ये तो पीढ़ी दर पीढ़ी शराब ही हुआ, ये पीढ़ी शराब ही हुआ।
ये पीढ़ी दर पीढ़ी शराब था।
अच्छा, आगे फिर चाचे के आगे बच्चे थे जो उसको भी दौरे आते थे।
हाँ हाँ, बच्चों को भी आते थे।
हाँ, और आपके पिता का जो बेटा था, मतलब यानी कि आपका भाई जो था, बड़ा भाई आपका, तो उसको भी दौरे आते थे।
हाँ, मेरा भाई, हाँ, उसको भी दौरे आते थे। वो सारा दिन पढ़ने या दिन में दो बार या तीन बार, अ, कोई लिमिट नहीं थी।
तो इस हिसाब से तो आप बता रहे हैं ये तो बहुत पुराना आपका हो, हुआ।
हाँ
ये तो जैसे आप कह रहे हैं कि देश का जब बंटवारा हुआ था तो आपका चाचा तो चाचे को तो उस समय आते थे।
हाँ, उस समय आते थे
अच्छा, तो ये तो बहुत स-, इतने लंबे समय से ए, मतलब ये श्राप आपके घर में चलते आ रहे थे।
लंबे समय। हाँ, ऐसे बहुत लंबे समय से चल रहा है शराब ये।
हम्म, हम्म, हम्म।
एक तो गरीबी थी और एक ये बीमारी थी, ये दोनों चीज़ें थी। तो फिर
फिर आपने ये मतलब इतने साल, इतने साल, इतने साल, इतने साल ये चलता रहा, तो फिर आ, कोई करवाया नहीं आपने इलाज या कोई जैसे?
ये चल बहुत कुछ करवाया था, जैसे तांत्रिकों के पास, साधु संतों के पास जाना या और कोई धार्मिक स्थान पे जाना, वहाँ पे जाना। तो वो एक बार जाते थे, थोड़ा बहुत हो जाता था दो तीन दिन के लिए, चार दिन के लिए, फिर जाते फिर हो गया। वो कहते अब तो तुम या तो किसी मर्ग में गए, जैसे सूतक होता था, या तुमने बच्चा पैदा हुआ वहाँ नहीं जाना, तो या फिर कहीं मरग हुई आपने वहाँ नहीं जाना, ये इसलिए हो गया है।
हम्म, हम्म। सो तक मतलब किसी के बच्चा पैदा हुआ तो? अच्छा, तो ठीक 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 ठीक। तो आ, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि देखो आ, कितने लंबे समय से ये बात चल रही आ रही है, यानी कि ये इतना बड़ा श्राप है। आप इस बात को समझें, देश का बंटवारा कब का हो चुका है, और उस समय जब आ, इसके चाचा थे और वो वहीं रह गए, आ, उसको भी ये समस्या थी। फिर इनके पिताजी को ऊपर शराब था, और मैं तो ऐसा सोचता हूं कि आपके पिताजी के ऊपर शराब था और फिर आपके उसके छोटे भाई के ऊपर शराब था, फिर उसके छोटे, उसका जो छोटा भाई यानी कि उस पे ऊपर भी शराब था।
हाँ, उसको
तो इतना लंबा शराब चला रहा था, उनके आगे बच्चों में शराब चला रहा था, और मतलब ये पीढ़ी दर पीढ़ी शराब चला रहा था। आप जरा इस बात को सोचिए भी, इतने साल निकल गए, इतने वर्ष निकल गए, इलाज ही नहीं हुआ। इतने वर्ष निकल गए, ये शराब टूटा ही नहीं। क्यों? क्योंकि कोई शराब तोड़ ही नहीं पाया। जैसे वो कह रहे हैं बहुत सी धार्मिक जगह पर वो गए, हम लोग नाम नहीं लेना चाहते कौन कौन सी जगह पर गए, हालांकि मुझे भी मालूम है और उनको भी मालूम है ना। सो कितनी धार्मिक जगह पर गए, कहीं से भी श्राप नहीं टूटा, ठीक है। और फिर तांत्रिकों के पास जाते और एक दो तीन दिन राम रहता जैसे बता रहे हैं, और उसके बाद फिर क्या हो जाता, आ, वो कह देते नहीं तुम तो मर्ग पे किसी के गए थे, तुम्हारे तो जहाँ किसी के सूत को हुआ था, यानी कि किसी बच्चा पैदा हुआ था वहां तो हम गए चले, उसके कारण फिर श्राप आ गया है। तो आ, ये समस्या फिर खड़ी हो गई है। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं, ये शराब जो है, ये शराब ऐसे नहीं टूटता।
ना? बाइबल परमेश्वर के पवित्र वचन में लिखा हुआ है कि प्रभु यीशु मसीह, गलातियों में लिखा है कि प्रभु यीशु मसीह हमारे लिए श्रापित बना, ताकि जो श्राप, जिनके ऊपर श्राप है उनके श्रापों को तोड़े। और कुलुस्सियों 2:14 में लिखा हुआ है कि विधियों का वो लेख जो हमारे नाम पर हमारे विरोध में था, उसे प्रभु यीशु मसीह ने क्रूस के बलिदान के द्वारा हटा दिया। तो ये श्राप कहीं नहीं टूट, टूट रहा था इनका। और इस, आप ये सोचो, इतने, मान लो इसके पिताजी थे, चलो इनके चाचा, दोनों चाचों की बात अलग करते हैं, इसके पिता की बात करते हैं, तो उस कई बार सारा दिन दौरे आते रहते, कई बार एक दिन में दो आते, तीन आते, चार दौ, उनको दौरे पड़ जाते मिर्गी के, और ये इलाज करवाते रह गए। कहां तो उसने पालन पोषण करना था घर का, कहां तो उसने देखभाल करनी थी घर की, कहां तो उसने अपने परिवार को देखभाल करनी थी, और कहां परिवार उसकी देखभाल कर रहा है। तो फिर क्या हुआ?
अ, फिर क्या हुआ, बहुत जगहों पे गए, कोई इलाज नहीं हुआ। उन्नीस सौ पचानवे मेरे पिताजी की डेथ हो गई।
अच्छा, 1995 में आपके फादर जो पिताजी की मृत्यु हो गई।
पचानवे में पिताजी की मृत्यु हो गई। और फिर मेरा
तो नहीं, मतलब ऐसे सारी उम्र ऐसे ही निकल गई उनकी, ऐसे।
स-, हाँ, ऐसे ही निकल गई,
बहुत दुख की बात है, कितनी दुख की बात यह है कि सारी उम्र ऐसे निकल गई है ना, और 1995 में उनकी मृत्यु हो गई।
हाँ, डेथ, डेथ हो गई।
हम्म
और फिर मेरा जो बड़ा भाई था उसको भी दौरे आते थे, वो एक बार घर से चला गया, अ, सड़क सड़क चला गया, पता नहीं कहाँ चला गया। हमने बहुत ढूंढा उसको, हमें नहीं मिला। एक बार वो फिर किसी को मिला और वो घर पे लेके आ गए। कुछ दिन रहा, फिर वो वापस चला गया।
हम्म
उसके बाद वो नहीं आया, क्या पता कहाँ गया कहाँ नहीं गया, हमें मिला ही नहीं वो।
वो उनके उसके दिमाग में होगी कोई दिक्कत, क्योंकि ये जिनको ये मिर्गी के दौरे आते हैं ना, ये ऐसे, ये मतलब जैसे ये शराब होता है, ये उनके दिमाग पर भी असर करता है।
हाँ, कुछ हो गया।
उनका दिमाग वो नहीं रहता, दिमाग मतलब आ, उ, उनका दिमाग ऐसे पागलों की तरह बना रहता है, उनका पागलों की तरह दिमाग बना रहता है।
तो मैं अपनी मम्मी से बात कर रहा था, तो
नहीं, आ, आ, जब तेरे पिता की डेथ हुई तो आपके कितने कितने बड़े थे?
मैं कोई था पंद्रह को साल का था, पंद्रह सोलह साल का ऐसे।
15 साल का। हम्म हम्म ठीक है।
तो मैं अपनी मम्मी से बात कर रहा था, मम्मी मेरी कहती हमने बहुत दुख देखे हैं, कहती एक बार तेरे भाई को कहीं लेके जाना था, गांव से छः किलोमीटर दूर कोई तांत्रिक है वहाँ पे लेके जाना था, उसको दौरे जो आते थे, तो कहते हमारे पास पैसे नहीं थे, तो किसी जिम्मेदार के पास गए, कहते मैं दोपहर को गई, मैंने सिर्फ सौ रुपये मांगे थे और उसने मुझे पचास रुपये दिए थे, और मैंने वो पचास रुपये लिए और मैंने उसको कहा था जैसे अब फसल खड़ी है नरमे या कपास की, हम मजदूरी करके आपको लौटा देंगे।
हम्म
तो मेरी माँ ऐसे पचास रुपये लेके और फिर उसको वहाँ पे लेके जाती थी।
हम्म मतलब घर के हालात ऐसे थे कि 50 रुपए भी मतलब किसी कहीं से मांग कर उसका इलाज करवा रहे थे भी किसी न किसी के, क्योंकि कमाने वाला तो कोई नहीं था घर में, नहीं थे।
हाँ हाँ, तो कोई था नहीं। एक बार की बात है, मेरी मम्मी मेरे भाई को कहीं लेके गई थी, पंजाब में धार्मिक स्थल पे रखा था, तो वहाँ पे क्या हुआ,
हम्म
हमारे घर में कोई कमाने वाला नहीं था। मेरी मम्मी वहाँ थी, मेरी सिस्टर दोनों घर पे थी, उनको कोई खाने के लिए कुछ नहीं था। तो तूफान आया था, अंधेरी आई थी और पचास रुपए उड़ के आए थे और उन्होंने वो राशन लिया।
कोई बात नहीं, आप प्रभु ने सब कुछ ठीक कर दिया है और इसमें नहीं है। मुझे भी दुख सुनकर रोना आना शुरू हो जाता है। तो इतने इतने हालात मतलब खराब थे कि घर के लिए खा, घर में खाने के लिए भी परेशानी थी, खाने के लिए भी दिक्कत थी भी क्या खाएंगे, क्या, क्या खाएं, कि मतलब कैसे घर का गुजारा होगा। तो फिर आपका मकान तो क्या, मकान कैसा था आपका? कच्चे ही होंगे फिर तो।
हमारे तो कच्चे मकान थे, तो कच्चे मकान थे। मेरे भाई चला गया, फिर मैं और मेरी मम्मी रह गई थी। फिर मेरी दोनों सिस्टरों की शादी हो गई थी, एक की डेथ हो गई थी मेरी सिस्टर की। ए, पिताजी उन्नीस सौ पचानवे में डेथ हो गई। उसके बाद मेरा भाई घर से चला गया, मेरे दोनों बहनों की शादी कर दी और मेरी एक बहन की डेथ हो गई, डेथ हो गई शादी के बाद।
अच्छा, आपकी बहन की मृत्यु। हाँ।
और उसके बाद मैं और मेरी मम्मी घर पे रह गए थे। और दस मार्च दो हज़ार तीन को हमारी शादी हुई। साल दो साल बाद जो मेरी दूसरी सिस्टर थी उसका भी डेथ हो गई थी।
अच्छा, हम्म, मतलब तेरी दोनों बहनों, दोनों बहनों की डेथ हो गई।
दोनों की डेथ हो गई, दोनों की डेथ हो गई।
ये तो बड़ी शौक बातें हैं, ये तो बड़ी दुख देने वाली बातें हैं। अच्छा, तो मतलब इतना बड़ा श्राप और इतना बड़ा आ, शैतान जो था काम कर रहा था आपके घर में, घर में कहूँ कि पूरे खानदान में ही ये कर रहा था, है ना?
पूरे खान
पूरे खानदान में इतना बड़ा, मतलब पूरे खानदान में ही ये। तो मुझे, मुझे मालूम है कि आपके मतलब जो कच्चा कमरा था, एक कच्चा, एक ही कमरा था कच्चे, एक ही कच्चा कमरा था, और जो बाहर का गेट भी नहीं था, उसमें क्या करते थे वो ए, एक दीवार ऐसे कर रखी थी, एक दीवार ऐसे थी, और बीच में एक लाठी डंडा लगा देते, लाठी सी लगा देते थे भी मतलब भी पशु पशु ना आए अंदर।
हाँ, एक ही कमरा था कच्चा, हाँ, गेट भी नहीं था। ऐसे कर डंडा लगाते थे, लाठी लगाते, हाँ। उनका हाँ, एक बार की बात है, हमारे घर में लाइट नहीं थी, काफ़ी साल हो गए जब प्रभु में नहीं थे, तो लाइट थी, हमारा कच्चा कमरा था, को मैं और मेरी मम्मी सोए हुए थे।
हम्म
रात को एक बार चोर आए थे, वो कहते इस घर से चोरी करते हैं। वो घर से चोरी करने के लिए आए थे, लेकिन हम सोए हुए थे, मैं और मेरी मम्मी। तो उन्होंने देखा इनके पास कोई लाइट नहीं है और ना इनका कोई पंखा है, ये दो जने हैं। उन्होंने चोरी तो नहीं की, लेकिन वो जो डंडा लगाया हुआ था ना, वो डंडा लेके चले गए थे।
हम्म
और वो सुबह पता चला कि गांव के और किसी घर में जाके उन्होंने यानी कि ये चोरी की थी।
हम्म हम्म। हाँ, उन्होंने कहना भी इनके घर में कुछ है ही नहीं तो चोरी करें।
ऐसे हालात थे। इसमें कुछ में लाइट ही नहीं है, कुछ भी नहीं है, ऐसे सोए हुए हैं, पक्खा नहीं है, कुछ नहीं है, ऐसे सो रखे।
हाँ, लाइट नहीं है, पक्का नहीं है, कुछ नहीं, कुछ नहीं है, तो ऐसे सो रखे हैं गर्मी में ही ना। तो आ, फिर आ, आपकी शादी हुई और फिर उसके बाद कैसे रहा?
हाँ, शादी हुई। आ, शादी होने के बाद डेढ़ साल बाद हमारी संतान हुई, लड़का हुआ। मेरे लड़के का नाम संदीप है। तो जैसे जैसे बड़ा हो गया, दो साल का हुआ, एक तो उसके एलर्जी रहती थी, तो और दूसरा वो अपनी दादी के पास यानी कि मेरी मम्मी के पास सोता था। तो वो सोता था तो वो रात को जब सो रहे थे तो वो ऐसे कि उसके हाथ पांव ऐसे हिलने लग जाते थे, हाथ पांव हिलने लग जाते, कांपने लग जाता था।
अच्छा, ऐसे कंपन होता था, ऐसे कांपने लग जाते थे।
क्योंकि मेरी मम्मी को पता लग गया ये एक शैतान का अटैक है। क्योंकि जब मेरा बड़ा भाई था वो भी अपनी मम्मी के पास जब सोता था वो कहती इस तरह ही अटैक शुरू से हुआ था।
अच्छा अच्छा, ठीक है। तो आपके भाई के भी ऐसे हाथ कांपते थे जब शुरू में ऐसे वहां से शुरुआत वहां से होती?
हाँ ऐसे हाथ, हाँ शुरुआत वहां से हुई थी।
हम्म
तो फिर हम कई पास गए, तांत्रिकों के पास वो जाते थे और वो आते थे घर में, कुछ कर देते थे, वो कीलें लेते थे, जैसे ये कमरा है चार कोनों में लगा दो, कीलें ठोक दो, नीचे खड्डा गाड़ के और चारों कोनों में कीलें लगा देते थे।
हम्म। अच्छा, मतलब जैसे आपका कमरा था, घर था जैसे, तो एक मतलब एक कोने पर थोड़ा सा खड्डा खोदकर उसमें कील ठोक देते थे, और जिसे कहते थे, मुझे मालूम है, मैं भी तो इनमें से आया हूँ, तो जिसे कह देते थे कि घर कील कर दिया है ना, घर कील कील हो गया है, अब अब इसके अंदर कोई भूत प्रेत या कोई शैतान नहीं आ सकेगा इसके अंदर।
कमरा खड्डा खोद कील ठोक देते थे। हाँ, घर कील कर
तो चारों कोनों में ऐसा करके कीलें लगा देते थे, कहते अब तो मैंने कील कील दिया घर को।
कीलें लगा दे।
ठीक ठीक, इसे कहते थे कील दिया। हम्म हम्म।
तो उसके बाद फिर मेरी मम्मी कहने लगी भी ये तो बड़ी दिक्कत वाली बात है।
नहीं, आपने कोई नाम नूम भी ले रखा था कोई?
हम नाम ले रखा था तीन, हाँ तीन वाला, तीन वाला ले रखा था,
तीन ती, तीन अक्षर वाला, पांच वाला? तीन अक्षर वाला लिया था, तीन अक्षर वाला नाम भी आपने, मतलब सब तरह का पूजा पाठ किया, सब तरह करते रहे करते रहे, आखिरकार फिर आपने नाम भी ले लिया भी चलो ये भी साथ में ले लो, ये भी ले लो, और साथ में तांत्रिकों के पास भी जाते रहे, सियाने के पास गए, चले
नाम भी ले लिया। हाँ, तांत्रिकों के पास भी जाते रहे, उधर नाम भी लिया हुआ था और तांत्रिकों के पास भी जाते थे
किसी न कहीं ना कहीं से हमारा ये छुटकारा मिल जाए।
हमें छुटकारा मिल जाए।
तो तो फिर आप आपके घर में तो मतलब गरीबी के तो तेरी मम्मी ने तो बहुत मेहनत की होगी, कैसे करके उसने तो।
बहुत मैं बहुत मेहनत की, बहुत गरीबी देखी उन्होंने। एक तो बीमारी थी और एक गरीबी थी, ये दोनों एक साथ थे, बड़े हालात।
हम्म हम्म। घर में कुछ था कोई मतलब जैसे वो तो आप कह ही रहे थे जब चोरी करने कुछ नहीं मिला मुला, तो इसका मतलब घर में तो साइकिल भी नहीं होगा।
कुछ नहीं मिला, क्या कुछ नहीं होगा, साइकिल भी नहीं था, यहाँ तक क्या मेरे पिता के पास भी नहीं साइकिल था।
हम्म। तो ऐसे बुरे हालात, तो ऐसे बुरे हालात थे आपके। हम्म।
हाँ,
और फिर अब अब वो खुशी की बातें बताएं ताकि आंसू जो हैं वो सूखें। कैसे फिर आप जब आप सब जगह जा लिया, देख लिया, कब्रों पे जा लिया और सब जगह जाकर थके हार गए, फिर आप चर्च में आए, फिर चर्च में आए भाई।
हाँ, चर्च में है।
सो परमेश्वर का धन्यवाद हो जब आप चर्च में आए और फिर
फिर मेरी मम्मी ने कहा भी देखो हम बहुत जगह पे गए हूँ, मैंने तो सारी उम्र बिता दी इन दुखों में, लेकिन कोई छुटकारा नहीं मिला। तो हमें किसी ने प्रभु के बारे में बताया, वो कहते हैं आप प्रभु के पास चले जाओ, आपका लड़का अच्छा हो जाएगा, प्रभु यीशु मसीह के पास आप चले जाओ।
हाँ, प्रभु यीशु मसीह के पास। हम्म हम्म हम्म।
तो हमने एड्रेस लिया, तो चमत्कार यहाँ चर्च का गंगानगर का रमेश एडवोकेट जी हैं, आ, उन्होंने हमें एड्रेस दिया और कार्ड दिया और हम यहाँ पे आए।
हमें जो मालूम है वकील साहब ने एडवोकेट जो हैं उन्होंने आपको बताया था। हाँ हाँ
तो पहली प्रार्थना में संडे को हमें अच्छा लगा, फिर कंटिन्यूस हम प्रेयर में आते रहे, हम पीछे नहीं हटे। जैसे जैसे हम आते रहे और हमें चंगियाई और छुटकारा मिलता गया और मेरा लड़का एकदम सही हो गया।
तो आप, आ, आपके सारे, मैं ऐसा कहूँ कि आपने आके पापों की क्षमा मांगी, फिर आपने बपतिस्मा कब लिया?
क्षमा मांग ली, बपतिस्मा ले लिया था, कुछ दिनों के बाद ले लिया था।
कुछ दिनों के बाद बपतिस्मा ले लिया।
हाँ, बपतिस्मा ले लिया था।
आपके आप आपने, आपकी पत्नी ने, आ, तेरी मम्मी ने, लड़के ने, आप आपके परिवार ने बपतिस्मा ले लिया।
हाँ, मेरी मम्मी ने, मेरे लड़के ने बपतिस्मा ले लिया, बपतिस्मा ले लिया,
जब आपने बपतिस्मा ले लिया, आपके पाप क्षमा हो गए, परमेश्वर से आपका मेल हो गया, है ना?
पाप क्षमा हो गया, मेल हो गया। और परमेश्वर ने अपनी सामर्थ्य दी, अपना अभिषेक दिया, पवित्र पवित्र आत्मा दिया परमेश्वर ने,
पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा पाया, पवित्र आत्मा पाया, पवित्र आत्मा को पाया। तो परमेश्वर ने आपको पवित्र आत्मा से भी भर दिया।
भर दिया,
तो इसका मतलब यह है फिर आपके श्राप सारे टूट गए, श्राप टूट गए, फिर परमेश्वर ने आपको आशीष दी।
टूट गए श्राप, आशीष।
अभी तो मैं आपके घर गया था तो वो तो सब पक्का बने हुए कमरे कुमरे, रसोइयाँ रसाइयाँ, बाथरूम, ये वो सब कुछ बना हुआ।
हाँ हाँ हाँ, ये प्रभु का अनुग्रह हुआ जो प्रभु ने आते समय जब हम प्रभु में आए उसके बाद साल छः महीने बाद प्रभु ने सब कुछ दे दिया। प्रभु ने मकान बना के दे दिए, फ्रिज दिया, कूलर दिए नए, और बाइक दी नहीं, वो भी कैश दी, किश्तों पे नहीं ली है, सब कुछ लिया। अब इस लॉकडाउन में हमने एक गाय ली और एक जूसर के मशीन ली और एक दस हजार का कूलर वो भी नया लिया, प्रभु ने दिया लॉकडाउन में, लॉकडाउन में भी दिया।
सब कुछ परमेश्वर ने, हाँ लॉकडाउन में भी दिया परमेश्वर। जब लोग लोग तो आ, सोना गिरवी रख रहे हैं कहीं तो, और परमेश्वर ने आपको दिया।
हाँ, दिख रहे हैं।
और अब तो आपका जो छत का लेंटर है वो भी आरसीसी वाला लेंटर है, आरसी, हाँ, बहुत अच्छा है, प्रभु का धन्यवाद हो।
हाँ, वो भी आरसी से डाला हुआ है,
और गेट गूट अब लगे हुए हैं, अब वो डंडा नहीं है, है ना।
सब कुछ लगा हुआ, कोई दिक्कत नहीं,
सो परमेश्वर ने आपके परिवार से श्रापों को तोड़ दिया, श्रापों, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ प्रभु यीशु मसीह ऐसे हैं जो श्रापों को तोड़ते हैं।
तोड़ दिए प्रभु ने,
और घर में खुशहाली है, अब खाने पीने की दिक्कत नहीं है, अच्छे कपड़े पहनते हैं, सब अच्छे से रहते हैं, और आपके बच्चे बिल्कुल ठीक हैं, कोई बीमारी नहीं है, कोई कुछ नहीं है, आपको कोई बीमारी नहीं, कोई परेशानी नहीं है।
खुश है, कोई दिक्कत नहीं, बस प्रभु की कृपा है, सब ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कोई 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 दिक्कत नहीं है।
प्रभु यीशु मसीह, आपका मेल परमेश्वर के साथ हो गया।
हाँ जी,
आ, आप, आप विश्वास करते हैं कि आपके पाप क्षमा हो चुके हैं?
हाँ, विश्वास करते हैं।
ओके, तो इसलिए प्रभु ने आपको पवित्र आत्मा से भी भरा हुआ है। तो परमेश्वर का धन्यवाद हो इन सभी बातों के लिए।
परमेश्वर के लोगों, आपने देखा कि कैसे जो हमारे बीच में GURU DYAL हैं, कैसे इसके परिवार पर श्राप था और ये श्राप कितना लंबे समय से चला आ रहा था, है ना। वो कैसे बेचारे रो रहे थे उन दिनों को याद करके, आ, उनके आंसू आ रहे थे और उनको देखकर मुझे भी आंसू आ रहे थे। तो कैसी कैसी कठिनाई में ये रहे, कैसी पीड़ा में रहे, कैसी दिक्कतों में ये रहे। और आप सोचिए इसकी माँ ने कितनी मेहनत की होगी, इसकी माँ ने कैसे दिन निकाले होंगे। थोड़ी सी मैं कल्पना करता हूं तो मुझे मुझे घबराहट होने लग जाती है कि कैसे उसे इसकी माँ ने मेहनत की ना, कैसे आ, इन बच्चों को पाल पोस कर बड़ा किया और साथ में पहले अपने घर वाले को भी संभालती होगी और फिर बड़ा बेटा जो था वो ऐसा हो गया, फिर वो होगी। और आ, हाँ, एक बात और मैं आ, आपको मुझे याद आ गया, तो आ, आ, आप आपके भी वो दिक्कत थी, आपके भी दिक्कत थी वो, क्योंकि जो जो वही जो तेरे चाचा के, तेरे दूसरे चाचा के, तेरे पापा के और तेरे भाई के जैसे था वो, ते, ते, आपके तेरे तेरे दिमाग में भी जो था कोई प्रॉब्लम थी?
हाँ, मेरे भी दिक्कत थी। हाँ, मेरे भी दिक्कत थी। हम्म, हाँ, मेरे दिमाग में ऐसा था जैसे अब मैं मान ले कोई जा रहा हूँ रास्ते में या कोई गाड़ी खड़ी है, उसका मैंने नंबर देख लिया, नंबर देख लिया, अगर मैंने कुछ दूर तक गया, अगर आगे नंबर प्लेट नहीं लगी हुई है तो मैं फिर काफ़ी दूर जाने के बाद फिर मैं वापस आता था, फिर मैं उस गाड़ी का नंबर देखता था, अभी यही नंबर है क्या।
हम्म। हम्म।
फिर कोई या खंबा खड़ा या पोल खड़ा है तो उसके यानी कि कुछ दूर चला गया, लाइट का खंबा होता था, कुछ दूर चला गया तो फिर मैं वापस आके वहाँ खंबे को हाथ लगाता था इधर उधर, और घर में जैसे कोई जूते पड़े हैं उसको ऐसे रखना, ऐसे ऐसे करना, हिलाना करना।
लाइट के खंबे जो थे। हम्म।
और मेरी मम्मी और मेरी पत्नी कहती ये तू क्या करता है।
अच्छा, शादी के बाद भी?
शादी के बाद भी जब प्रभु में नहीं आए तब तक तो ये चलता ही रहा, तब तक चलता रहा।
हाँ हाँ, प्रभु में नहीं है उस तब तक ये चलता रहा, ये शराब चलता, मतलब तेरे दिमाग में ये आता था जैसे एक पोल है तो पोल के पास से जा रहा है तो आगे चला गया, और फिर आपके मन में ये आता था कि मैं वो दिमाग मेंटली तौर पर वो परेशान कर रखा था भी मैं जाऊं और इसके चारों ओर ऐसा घूमूं, जहां इसको हाथ लगा कर आऊं, है ना, और फिर इतनी दूर से फिर वापस आते, शादी हो चुकी थी तो शादी हो चुकी थी, फिर वापस आके उसको ऐसे हाथ लगाते थे, है ना, और हाथ लगा के फिर फिर जाते, है ना, ऐसा।
हाँ, चला गया, घूमूं और इसको हाथ लगाऊं मैं वापस। शादी होने के बाद भी ऐसा। हाँ,
और घर में मतलब जूते पड़े हुए हैं तो यहाँ से ऐसे या, यहाँ नहीं रखे, यहाँ से उठाए वहाँ रख दिए, वहाँ से उठाए फिर उधर रख दिए, उधर से उठाए फिर वहाँ रख दिए, मतलब ऐसा कर करके जैसे दिमाग में परेशानी होती है, ऐसे ये हालात थे आपके भी।
हाँ, वहां रख दे, वहां से उठा दे, ऐसा चलता था।
तो फिर जब आप चर्च में आए उसके बाद तो ऐसी कोई बात नहीं है, कभी ऐसा नहीं हुआ, प्रभु ने अच्छा कर दिया।
उसके बस कोई बात नहीं, बस प्रभु ने अच्छा कर दिया, प्रभु यीशु ने।
सो प्रभु यीशु मसीह महान परमेश्वर हैं और वो विधियों का वो लेख जो इनके नाम पर और इनके विरोध में था उसे मिटा डाला प्रभु यीशु मसीह ने। जैसे ही ये चर्च में आए प्रभु यीशु मसीह ने अद्भुत काम किया। मैं आपको हमेशा कहता रहता हूं कि ये मेरी भक्ति या मेरी शक्ति से नहीं होता। हम लोगों ने बड़े बड़े होर्डिंग लगाकर चर्च में रखा हुआ है कि मेरी भक्ति या मेरी शक्ति से नहीं होता। क्या हुआ? पर परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह ने इनके जीवन में अद्भुत काम किया और इन्हें छुटकारा दिया। आ, सारे श्रापों से छुड़ाया। सो परमेश्वर आपको बहुत बहुत आशीष दे और परमेश्वर आपको भी बहुत आशीष दे। और आप लोग और भी ज्यादा इनके लिए प्रार्थना कीजिए कि परमेश्वर में और आगे बढ़ सकें और परमेश्वर आपको भी आशीष दे। और जल्दी हम लोग आपसे मिलें इस प्रोग्राम में, चर्च की असलियत में। परमेश्वर आपको आशीष दे। लोग कहते हैं चर्च की जो असलियत है वो ये है कि ये धर्म बदलते हैं और ये पता नहीं क्या क्या करते हैं, ऐसी बहुत सी बातें कहते हैं, लेकिन चर्च की असलियत ये है जो मैं आपको अभी बताई है। आपने धर्म तो नहीं बदला?
नहीं बदला, ना ना, धर्म किसी।
अभी तक भी नहीं बदला। <laughs> अभी तक नहीं बदला। तो इन्होंने अभी धर्म नहीं बदला, लेकिन प्रभु यीशु मसीह का अपना उद्धारकर्ता ग्रहण किया है। सब परमेश्वर आपको आशीष दे, सबको जय मसीह की। हालेलुया।